नमस्कार दोस्तों, Study4Goals पर आप सबों का स्वागत है। It's me Ranjit Kumar and you can follow me on Instagram, Twitter and Facebook and ask your any queries related to your upcoming JPSC and JSSC exams. Friends, आज के इस वीडियो में हम 7 से 9 मई के दौरान बने झारखंड के कुछ अति महत्वपूर्ण करंट अफेयर्स देखेंगे जो आगामी JPSC एवं JSSC exam point of view से इंपॉर्टेंट होगा। फ्रेंड्स, याद रखिए 2 मई को होने वाला JPSC एग्ज़ाम को एक्सटेंड किया गया है और कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक जैसे ख़त्म होता है, यकीन मानिए आपको विद इन 15 टू 30 डेज से ज़्यादा समय JPSC नहीं देने वाला है और तुरंत एग्ज़ाम कंडक्ट हो जाएगी। और उस समय आप रोना मत रोइएगा कि हाँ मैं मुझे समय नहीं मिला, मैंने तैयारी नहीं की। तो अभी जो समय मिल रहा है घर पे रह के, उसे एज ए अपॉर्चुनिटी लीजिए और इसका सदुपयोग कीजिए और अपने ज़्यादा से ज़्यादा समय एग्ज़ाम की तैयारी में लगाइए। तो चलिए इसी क्रम को जारी रखते हुए देखते हैं 7 से 9 मई के बीच बनने वाले झारखंड के कुछ अति महत्वपूर्ण करंट अफेयर्स। प्रश्न है फ्रेंड्स, हाल ही में किस राज्य सरकार के द्वारा अमृत वाहिनी ऐप की शुरुआत की गई है? तो ऑप्शन है पश्चिम बंगाल, झारखंड, राजस्थान, उत्तर प्रदेश। तो इसका सही आंसर है फ्रेंड्स झारखंड। झारखंड सरकार के द्वारा कोविड नाइन्टीन संक्रमण को रोकने हेतु या सही इलाज हेतु अमृत वाहिनी ऐप की ऐप का शुरुआत किया गया है। चलिए इससे संबंधित थोड़े एक्सप्लेनेशन देख लीजिए। फ्रेंड्स, हाल ही में झारखंड सरकार के द्वारा कोविड नाइन्टीन संक्रमितों को बेड उपलब्ध कराने एवं दिशा निर्देश हेतु अमृत वाहिनी ऐप एवं चैटबॉट एक नंबर के माध्यम से चैटबॉट की शुरुआत की गई है। इसके अलावा बता दूं, कुछ दिन पहले ही झारखंड सरकार के द्वारा कोविड नाइन्टीन को लेकर ही आ, कोविड सर्किट की पहल की गई थी और इसके अलावा संजीवनी वाहन की भी शुरुआत की गई थी। हमने अपने पिछले करंट अफेयर के वीडियोज़ में इन दोनों संजीवनी वाहन एवं कोविड सर्किट पे ऑलरेडी डिटेल में चर्चा कर रखा है, तो आप उसे वहां से देख सकते हैं। यह देखिए झारखंड सरकार के द्वारा जारी किया गया स्लाइड है जिसमें अमृत वाहिनी ऐप के बारे में बताया गया है। फ्रेंड्स, आ, कोई भी कोविड नाइन्टीन संक्रमित मरीज जिसे बेड की उपलब्धता या फिर कोविड संक्रमित है उसे डॉक्टरी परामर्श वगैरह की ज़रूरत है, तो अमृत वाहिनी ऐप के माध्यम से वह परामर्श एवं झारखंड के किस हॉस्पिटल में कितने बेड खाली हैं इस संदर्भ में आपको सारी डिटेल अमृत वाहिनी ऐप के माध्यम से मिल जाएगा और आप अमृत वाहिनी डॉट इन पे भी जाके लॉगिन करके सारा डिटेल जान सकते हैं। इसके अलावा ये व्हाट्सअप नंबर है, इस व्हाट्सअप नंबर पे भी आप यदि कोई कोविड नाइन्टीन संक्रमित है तो वह यहाँ से परामर्श ले सकता है, कौन सा दवा सारी डॉक्टरों के द्वारा, विशेषज्ञों के द्वारा आपको यहाँ पे बता दिया जाएगा। तो आप यहाँ पे जाकर कोविड नाइन्टीन से संबंधित सारी जानकारियाँ ले सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ये काफ़ी अच्छी पहल है, इसे आप ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के बीच में प्रसारित कीजिए। हमारे व्हाट्सएप ग्रुप में यह पीडीएफ शेयर कर दिया जाएगा और यह स्लाइड भी है, तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के बीच में शेयर कीजिए। आगे आज का दूसरा प्रश्न है फ्रेंड्स, प्रो कबड्डी सीजन आठ के ऑक्शन के लिए झारखंड से किनका चयन हुआ है? तो ऑप्शन है भोला सिंह मुंडा, सौरभ कुमार, उपरोक्त दोनों और इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर है फ्रेंड्स उपरोक्त दोनों, यानी भोला सिंह मुंडा एवं सौरभ कुमार दोनों का प्रो कबड्डी सीजन आठ के ऑक्शन के लिए चयन किया गया है। चलिए इससे संबंधित थोड़े एक्सप्लेनेशन देख लेते हैं। तो प्रो कबड्डी सीजन आठ के ऑक्शन हेतु देश के कुल 446 खिलाड़ियों का चयन हुआ है, जिसमें झारखंड के दो खिलाड़ी, एक जमशेदपुर के भोला सिंह मुंडा तथा बोकारो के सौरभ कुमार का चयन हुआ है। फ्रेंड्स, प्रो कबड्डी लीग के बारे में कुछ बातें आप जानिए। भारत में वर्ष 2014 में पहली बार प्रो कबड्डी लीग खेला गया था। प्रो कबड्डी का यह आठवां सीजन होगा, अब तक सात सीजन हो चुके हैं। तो जो प्रो कबड्डी का आठवां सीजन था वह 2020 में आयोजित होने वाला था, जिसे कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक के वजह से 2021 में शिफ्ट किया गया था। प्रो कबड्डी में फ्रेंड्स कुल 12 टीमें भाग लेते हैं और प्रो कबड्डी का जो पहला मुकाबला, पहला लीग था, उसका विजेता बंगाल वॉरियर्स तथा सबसे अधिक बार जीतने वाली टीम पटना पायरेट्स से तीन बार विजयी रही है, तो इसे भी ध्यान रखिए। आगे यह भी ध्यान रखिए कि पिछले प्रो कबड्डी का, यानी जो 2019 में हुआ था, उसका विजेता बंगाल वॉरियर्स टीम रही थी। आगे आज का तीसरा प्रश्न है फ्रेंड्स, हाल ही में एम वाई इकबाल का निधन हो गया है, उनसे संबंधित निम्न में से कौन सा कथन सही है? तो ऑप्शन देख लीजिए, इन्होंने रांची में वकालत शुरू की थी। बी ऑप्शन है झारखंड उच्च न्यायालय के न्यायाधीश रहे थे, सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीश रहे थे और उपरोक्त तीनों सही। तो फ्रेंड्स इसका सही आंसर है ऑप्शन डी, उपरोक्त तीनों बातें एम वाई इकबाल से संबंध में सही है। तो इससे संबंधित चलिए थोड़ी एक्सप्लेनेशन देख लीजिए। हाल ही में सुप्रीम कोर्ट के पूर्व न्यायाधीश एम वाई इकबाल का निधन हो गया है। ये रांची में वकालत की शुरुआत करने के बाद झारखंड उच्च न्यायालय के न्यायाधीश के बाद सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीश तक के सफ़र किए थे। ये झारखंड के रांची के ही रहने वाले हैं, तो यह एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न होता है। मैं इसे दोबारा रिपीट कर दूंगा या फिर क्विज एज ए क्विज इसे मैं आपको प्रैक्टिस करवाते रहूँगा ताकि आपके जहन में यह बैठ जाए। आगे आज का चौथा प्रश्न है फ्रेंड्स, हाल ही में मृत्युंजय श्रीवास्तव का निधन हो गया है, वे किस क्षेत्र से जुड़े हुए थे? तो इसका सही आंसर है फ्रेंड्स पत्रकारिता। मृत्युंजय श्रीवास्तव पत्रकारिता के क्षेत्र से जुड़े हुए थे, तो ऑप्शन सी सही है। हाल ही में इनका निधन हो गया है। इससे संबंधित थोड़ी एक्सप्लेनेशन देखिए। हाल ही में आज तक के पत्रकार मृत्युंजय श्रीवास्तव का निधन हो गया है। इनके अलावे याद रखिए, आज तक के ही एक वरिष्ठ पत्रकार रोहित सरदाना का भी हाल ही में निधन हो गया था। तो राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय करंट अफेयर में यह प्रश्न भी पूछा जा सकता है। पांचवा प्रश्न है फ्रेंड्स, हाल ही में झारखंड के किस विधायक को विधानसभा की सदस्यता दिलाई गई है? तो इसका सही आंसर होगा हफीजुल हसन को विधानसभा की सदस्यता दिलाई गई है। कुमार जयमंगल हाल ही में पिछले वर्ष बेरमो उपचुनाव हुआ था, वहां से विजयी रहे थे। और बसंत सोरेन बरहेट, हेमंत सोरेन के भाई बसंत सोरेन बरहेट विधानसभा क्षेत्र से जीते थे। लुइस मरांडी बरहेट विधानसभा क्षेत्र में हारी थी। तो ऑप्शन को भी ध्यान में रखना है।
इससे संबंधित चलिए थोड़ी एक्सप्लेनेशन देख लीजिए। हाल ही में मधुपुर उपचुनाव के विजेता हफीजुल हसन को विधानसभा की सदस्यता किसने दिलाया? तो विधानसभा अध्यक्ष रविंद्रनाथ महतो। तो यह भी ध्यान रखिए, विधानसभा अध्यक्ष कौन है? रविंद्रनाथ महतो, और इन्होंने ही विधानसभा की सदस्यता का शपथ दिलाया है। बता दूं फ्रेंड, इससे पूर्व 2020 में हुए उपचुनाव हमने अभी डिस्कस कर रखा है, तो इसे ध्यान में रखिए। आगे बता दूं, वर्तमान में हफीजुल हसन जो हैं वे झारखंड के अल्पसंख्यक कल्याण मंत्री हैं। इनसे पूर्व इनके पिता हाजी हुसैन अंसारी झारखंड के अल्पसंख्यक कल्याण मंत्री थे और उनका निधन हो गया था, जिसके वजह से इन्हें मंत्री बनाया गया था और बाद में ये उपचुनाव जीत चुके हैं और अब ये झारखंड के अल्पसंख्यक कल्याण मंत्री हैं। फ्रेंड्स, आगे के प्रश्न देखने से पहले बता दूं, टीम S4G के द्वारा आपकी तैयारी को बेहतर बनाने के लिए एक इनिशिएटिव लिया गया है, यानी एक नई पहल की गई है और यह 15 मई से लेकर 15 नवंबर 2021 तक आ, हमारा एक व्हाट्सएप ग्रुप होगा जिसमें आपको रूटीन वाइज कंटेंट प्रोवाइड किए जाएंगे। तो आपको कंटेंट किस तरह से मिलेंगे, चलिए उससे संबंधित मैं कुछ बातें बता देता हूँ। फ्रेंड्स, डेली मॉर्निंग 5 AM में आपको डेली Jharkhand Current Affairs मिलेगा। उसके अलावा daily S4G Jharkhand GK का डोज आपको डेली 8 PM में एज ए PDF मिलेगा। थर्ड है कि डेली झारखंड जीके जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस हैं उसका पीडीएफ आपको डेली 10 AM में टाइमली मिल जाएगा। इसके अलावा अदर स्टेट के जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस है वह भी आपको प्रतिदिन दिया जाएगा। आगे बता दूं, स्टेट पीसीएस को ध्यान में रखते हुए जितने भी न्यूज़पेपर्स हैं उनका एडिटोरियल का एक पीडीएफ, जिसमें सारे न्यूज़पेपर का इंग्लिश हिंदी जो भी न्यूज़पेपर है उनका सारा एडिटोरियल का पीडीएफ भी आपको हमारे इस व्हाट्सएप ग्रुप पे मिल जाएगा। डेली यदि JSSC के एग्ज़ाम से संबंधित नोटिफिकेशन आ जाते हैं या ऐसे भी आपको रीजनिंग का डोज, आप जो बंदे JSSC CGL के एग्ज़ाम की तैयारी में लगे हैं उनके लिए रीजनिंग और मैथ का डेली प्रैक्टिस करवाया जाएगा। आगे जनरल साइंस के साइंस के क्वेश्चंस डेली आपको 4 PM में उपलब्ध करवाया जाएगा। Daily S4G general knowledge dose, जिसमें history, geography, polity, economics and other miscellaneous topic पे डे बाय डे आपको उपलब्ध करवाया जाएगा। इसके अलावा सामान्य हिंदी झारखंड के जितने भी एग्जाम होते हैं, other exam just like Jharkhand constable का, एक्साइज कांस्टेबल का, तो इन सब में सामान्य हिंदी वगैरह का बहुत रोल होता है। तो इसी को ध्यान में रखते हुए सामान्य हिंदी के भी टेन टेन प्रश्न का आपको डेली प्रैक्टिस करवाया जाएगा ताकि अब कंटिन्यू आपका तैयारी होता रहे। इसके अलावा जनरल इंग्लिश के भी कुछ है, झारखंड के ऐसे एग्जाम है जिसमें English, general English, basic English के बारे में भी पूछा जाता है, तो इसकी इस इससे संबंधित भी पीडीएफ आपको उपलब्ध करवाया जाएगा। और detail description of JPSC mains question, हाँ मैं खुद ही JPSC मेंस में पूछे गए एक प्रश्न को प्रति वीक एज ए वीडियो और एज ए पीडीएफ मैं डिस्कस करूंगा, तो यह भी आपको हमारे इस ग्रुप में मिल जाएगा। इसके अलावा वीकली आपको झारखंड के जो करंट अफेयर हैं वह जैसे वीक में हम हमारा तो डेली करंट अफेयर आता है, लेकिन इन डेली करंट अफेयर में जो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न होंगे उसे कंपाइल कर एक वीडियो के रूप में प्रति प्रत्येक वीक में यानी सैटरडे एवं संडे को वीकली Jharkhand Current Affairs और weekly national and international current affair के रूप में दिया जाएगा। वीडियोस मिले चाहे ना मिले, आपको ग्रुप में पीडीएफ नियमतः मिल जाएंगे। इसके अलावा फ्रेंड्स, प्रत्येक माह के 15 तारीख को JSSC PT को ध्यान में रखते हुए एक फुल लेंथ प्रैक्टिस सेट दिया जाएगा और प्रत्येक माह के 30 तारीख को JPSC प्रीलिम्स को ध्यान में रखते हुए एक फुल लेंथ टेस्ट दिया जाएगा और यह भी एज ए पीडीएफ आपको दिया जाएगा और आगे चल के यह आपको लिंक के माध्यम से ऑनलाइन भी आप टेस्ट दे सकते हैं। इसके अलावा daily JPSC and JSSC S4G online sectional test link के माध्यम से ऑनलाइन सेक्शनल टेस्ट भी मिलेगा। और आपको अगर JPSC एंड JSSC को लेकर डाउट है तो आप talk to your S4G mentors या ट्यूटर, इसका भी सुविधा मिलेगा। और चैनल हमारे चैनल पे जितने भी वीडियोस अपलोड होते हैं उसका पीडीएफ आपको वीडियो अपलोड होने के साथ ही आपको सेम डे में आपको इसका पीडीएफ ही मिल जाएगा। PDF of previous year question जैसे फिफ्थ JPSC या फोर्थ JPSC, ये सारे JPSC के पेपर्स आपको ढूंढने पे बड़ा कॉम्प्लिकेटेड है, मिलता नहीं है, तो ये आपको हम आसानी से उपलब्ध करवा देंगे हमारे ग्रुप में। और इसके अलावा मेनी मोर कंटेंट, जैसे जैसे एग्जाम होता है, एग्जाम में कोई बदलाव होता है या फिर करंट इश्यूज़ के टॉपिक हैं, तो इन सारी चीज़ें आपको इस ग्रुप में उपलब्ध कराया जाएगा। फ्रेंड्स, इस ग्रुप को ज्वाइन करने के लिए आपको एक छोटा सा चार्ज रखा गया है, सहयोग कहें या चार्ज कहें, रुपीज़ नाइन्टी नाइन का, यानी नाइन्टी नाइन रुपीज़ पे करके आप इस ग्रुप से जुड़ सकते हैं और वह भी छः महीने की वैधता के साथ, यानी आप नाइन्टी नाइन पे करते हैं तो छः महीने के लिए आप इस ग्रुप के सदस्य बने रहेंगे। तो बेहिचक आप इस ग्रुप का हिस्सा बनिए और अपनी तैयारी को बेहतर बनाइए। यह हमारा डेली करंट अफेयर का थंबनेल है और इसी प्रकार से आपको राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय current affairs as a video मिले, daily current affair, Jharkhand current affair के वीडियोस भी मिलेंगे और पीडीएफ में मिलेंगे। लेकिन राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय करंट अफेयर्स के वीडियो आपको मिले चाहे ना मिले, लेकिन एज ए पीडीएफ आपको प्रतिदिन जो टाइम मेंशन है उस टाइम पे आपको यह मिल जाएगा। तो इस ग्रुप से जुड़ने के लिए आपको करना क्या है फ्रेंड्स, देख लीजिए स्क्रीन पे, इसको आप रोक करके देख सकते हैं। तो आपको करना क्या है, रुपीज़ नाइन्टी नाइन का पेमेंट दिए गए नंबर nine eight zero triple one four four five zero पर गूगल पे, पेटीएम, अमेजन पे, फ़ोन पे कीजिए और उसका स्क्रीनशॉट हमारे इस नंबर पे, दोनों ऑफिशियल नंबर पे किसी पे भी सेंड कीजिए, आपको ग्रुप में ऐड कर दिया जाएगा। इस प्रकार से आपको हमारे सारे content as a PDF daily basis पे मिलेंगे। तो यह काफ़ी फ्रूटफुल है। झारखंड के स्टूडेंट्स के वेलफेयर के लिए यह प्रयास किया जा रहा है। रुपीज़ नाइन्टी नाइन का जो चार्ज है वह इसलिए लगाया गया है क्योंकि जब हम पे कर देते हैं किसी चीज़ के लिए तो हम थोड़ा उस पर ज़्यादा सिंसियरली, यानी सिंसियर स्टूडेंट्स का चयन के लिए है। और इसके अलावा फ्रेंड्स, जो आपके लिए मंथली फुल लेंथ टेस्ट हो गए हैं या फिर कुछ पीडीएफ्स हो गए हैं, उन्हें तैयार करने के लिए टाइपिस्ट हो गए हैं या अदर एक्सपेंसेस हैं, उसे फुलफिल किया जा सके, इसलिए यह थोड़ा छोटा सा चार्ज लगाया गया और यह चार्ज भी आपके वेलफेयर में ही यूज किया जाएगा। तो फ्रेंड्स, आप बेझिझक हमारे ग्रुप से जुड़िए, जल्द से जल्द जुड़िए। पंद्रह तारीख से हमारे रूटीन बेसिस पे आपको कंटेंट मिलने प्रारंभ हो जाएंगे। फ्रेंड्स, आगे बता दूं, हर दिन की तरह पिछले करंट अफेयर के वीडियोस में आपसे एक प्रश्न पूछा गया था। प्रश्न था, झारखंड में लोकसभा तथा राज्यसभा हेतु क्रम से कितने सीटें हैं? तो इसका सही आंसर ज़्यादा ज़्यादातर व्यूअर्स ने इसका सही आंसर किया है तो आप इसी प्रकार से कमेंट बॉक्स में आंसर किया कीजिए। आपके आंसर करने से हमें लगता है कि हमारा जो प्रयास किया जा रहा है उसका लाभ हमारे व्यूअर्स उठा रहे हैं। तो इसका सही आंसर आपने दिया है कि लोकसभा की जो सीटें हैं वह झारखंड में चौदह हैं और राज्यसभा की जो सीटें हैं वह छः है। फ्रेंड्स, लोकसभा एवं विधानसभा से संबंधित डिटेल चर्चा हमने अपने पिछले करंट अफेयर के वीडियोस में किया था। तो अब हम आगे बढ़ते हैं और आज की इस वीडियो का क्वेश्चन ऑफ द डे आपके लिए है। प्रश्न है फ्रेंड्स, झारखंड का दूसरा सबसे ऊंचा और भारत का इक्कीसवां सबसे ऊंचा जलप्रपात कौन सा है? रिपीट, झारखंड का दूसरा सबसे ऊंचा और भारत का इक्कीसवां सबसे ऊंचा जलप्रपात कौन सा है? तो ऑप्शन है बूढ़ा घाघ जलप्रपात, तमासिन जलप्रपात, हुंडरू जलप्रपात और जोन्हा जलप्रपात। तो इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में करना है फ्रेंड्स। आपको बताना है कि झारखंड का दूसरा सबसे ऊंचा जलप्रपात कौन है जो भारत का इक्कीसवां सबसे ऊंचा जलप्रपात भी है। इसके अलावा बता दी बताइए कि झारखंड का पहला सबसे ऊंचा जलप्रपात कौन है और उसकी ऊंचाई क्या है। तो इन सारी बातों इन डिटेल में थोड़े जलप्रपात इंपॉर्टेंट टॉपिक हो जाता है हमारे JPSC एवं JSSC एग्जाम को लेके। तो इस संदर्भ में जितना आप डिटेल लिख सकते हैं कमेंट बॉक्स में लिखिए, आपका ही रिवीजन होगा। तो फ्रेंड्स, यह था आज का करंट अफेयर का वीडियोस। फ्रेंड्स, यदि आपको हमारा यह पहल अच्छा लग रहा है तो आप बेहिचक हमारे वीडियोस को लाइक किया कीजिए और शेयर जरूर किया कीजिए, क्योंकि फ्रेंड्स टीम S4G के द्वारा जो भी इनिशिएटिव लिए जाते हैं अदर चैनल के द्वारा डायरेक्ट कॉपी कर लिया जाता है। तो आप Study4Goals को बढ़ावा देने के लिए आप हमारे वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर किया कीजिए, ताकि आपको जो भी मिले उसका श्रेय रियल क्रिएटर को जा सके। तो बेहिचक आप हमारे कंटेंट को शेयर किया कीजिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग हमसे जुड़ें और हम बैक टू बैक आपके लिए एक से एक फ्रूटफुल कंटेंट ला सकें। फ्रेंड्स, जब लोग ज़्यादा हमसे जुड़ते हैं तो हमारी टीम का मनोबल बढ़ता है और वे ज़्यादा से ज़्यादा कंटेंट बनाने को मोटिवेट होते हैं। तो बेहिचक शेयर किया कीजिए, आप अपने व्हाट्सएप स्टेटस लगाया कीजिए, अपनों के बीच में शेयर शेयर किया कीजिए। और वन मोर थिंग, ज़रूर व्हाट्सएप ग्रुप से ज़रूर जुड़िए। यकीन मानिए, होता क्या है फ्रेंड्स कि हम बुक्स या कहीं से पढ़ाई करते हैं तो वह रेगुलर एक रेगुलरिटी मेंटेन नहीं कर पाते, यानी कंटिन्यू हम नहीं रह पाते हैं। लेकिन ग्रुप हो जाने की वजह से क्या होगा कि आप पे किए हुए हैं तो ग्रुप में जो भी कंटेंट आएंगे आप ज़रूर देखेंगे और उससे क्या होगा कि आप डे बाय डे अपडेट रहेंगे और एक अप्रत्यक्ष रूप से आपका तैयारी इतना अच्छा हो जाएगा कि आपको इस बात का एहसास भी नहीं होगा। तो फ्रेंड्स, आपको जुड़ने के लिए करना क्या है, हमने डिस्कस कर रखा है, पुनः आपको स्क्रीन पे दिख रहा है, आप पे कीजिए 99 का और उसका स्क्रीनशॉट दिए गए नंबर पे भेजिए और ग्रुप का हिस्सा बनकर अपनी तैयारी को बेहतर बनाइए। इसके अलावा फ्रेंड्स, आप हमारे टेलीग्राम चैनल से भी जुड़िए। टेलीग्राम पे जाके Study4Goals सर्च कीजिए, आपको वहाँ पे हमारे प्रीवियस पीडीएफ मिल जाएंगे, सारे लिंक्स मिल जाएंगे, वहाँ पे क्विजेस भी होते हैं, तो आप टेलीग्राम ग्रुप से भी जुड़ सकते हैं। इसके अलावा आप इंस्टाग्राम, फेसबुक और ट्विटर पे भी Study4Goals को फॉलो कीजिए, वहाँ पे भी आपको कुछ ना कुछ fruitful content back to back update होते रहते हैं। झारखंड से रिलेटेड सारे अपडेट वहाँ अपडेट किए जाते हैं। तो बेहिचक हर प्लेटफॉर्म पे आप हमें फॉलो कीजिए, हमारे साथ बने रहिए। आपकी तैयारी को बेहतर बनाने के लिए Study4Goals टीम लगातार प्रयासरत है। तो friends, all the best for your preparation and for your upcoming exams. मैं फिर मिलूंगा नेक्स्ट करंट अफेयर के वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय झारखंड एंड जोहार।